और एक बड़ी खबर आपको बता दें, owaisi के गढ़ में सीएम योगी की हुंकार। हैदराबाद में रोड शो कर रहे हैं सीएम योगी। जीएचएमसी के चुनाव में owaisi के योगी की एंट्री के बाद से पसीने छूट रहे हैं। हैदराबाद में रोड शो कर रहे हैं सीएम योगी। इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको बता दें और तस्वीरें भी आपको लगातार हम दिखाएंगे। जी हिंदुस्तान सबसे पहले ये तस्वीर आप तक पहुंचा रहा है। मुख्यमंत्री yogi adityanath का रोड शो वहां पर शुरू हो गया है और हमारी नजर बनी हुई है। तस्वीरें, अपडेट्स, सारी जानकारी इस खबर से जुड़ी हुई आप तक हम पहुंचा रहे हैं। BJP के स्टार प्रचारकों से owaisi डरते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि 1 दिसंबर को होने जीएचएमसी के चुनाव, तो ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। owaisi के गढ़ में सीएम योगी पहुंच चुके हैं, हुंकार बढ़ चुके हैं। हैदराबाद में रोड शो उनका चल रहा है, शुरू हो चुका है ये कार्यक्रम, उनका रोड शो का कार्यक्रम था और रोड शो कर रहे हैं। और इस बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी हुई है और अपडेट्स के साथ लौटेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। स्वागत है आपका, जी हिंदुस्तान देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मलिका मल्होत्रा।
और मैं हूं आपके साथ रोहित रंजन। शुरुआत बड़ी खबर के साथ कर रहे हैं क्योंकि owaisi के गढ़ में सीएम योगी के हुंकार है।
जी हां, हैदराबाद में रोड शो कर रहे हैं सीएम योगी। जीएचएमसी के चुनाव में owaisi के पसीने छूट रहे हैं। yogi adityanath को वहां पर देखकर BJP के स्टार प्रचारकों से owaisi डर रहे हैं। रोहित,
बिल्कुल, खास बात यह भी है कि देखिए काफिला पहुंच चुका है और किस तरह से भगवा पूरा छाया हुआ नजर आ रहा है हैदराबाद में। 1 दिसंबर को ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का चुनाव होना है और सोचिए कि इस चुनाव को भी BJP कितनी प्राथमिकता से ले रही है। कई स्टार प्रचारक जो BJP के हैं वो अब सड़कों पे उतरे, मैदान पर उतर चुके हैं। amit shah का भी एक दौरा होना है। खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath वहां पे पहुंचे हैं। और खास बात यह भी है, ये जो गढ़ है ये owaisi का गढ़ माना जाता है और उस गढ़ में BJP दरअसल सेंधमारी करना चाहती है और BJP की जो स्ट्रैटेजी होती है दरअसल वो ग्राउंड लेवल से ही काम करना शुरू करती है ताकि आगे वहां पर उसका कद और दबदबा दोनों मजबूत होता जाए।
बिल्कुल, और मुख्यमंत्री yogi adityanath का वहां पर पहुंचना इस बात को भी दर्शाता है कि BJP कितनी गंभीरता से निकाय चुनाव है और जिस तरह से BJP का एक बहुत ही विश्वसनीय चेहरा है मुख्यमंत्री yogi adityanath, एक्शन के लिए जाने जाते हैं, तमाम कड़े फैसले वो चुटकी में ले लेते हैं और वहां पर उनका पहुंचना एक बहुत बड़ा मैसेज BJP की तरफ से। रोहित,
खास बात यह भी है कि इस ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के चुनाव में लगभग इस बार 1122 कैंडिडेट्स खड़े हैं। 150 सीटों पर यह चुनाव होना है और BJP बिल्कुल भी हल्के में नहीं रह रही है। BJP जिसने 4 सीटें जीती वहां पर इस बार owaisi को सीधा टक्कर देने की तैयारी में है। सिर्फ इतना ही नहीं, टीआरएस को भी बड़ी चुनौती। इसके साथ और अपडेट फर्दर आप ये भी समझ लीजिए कि BJP दरअसल 150 की 150 सीटों पर अपने चेहरों को उतार रही है। टीआरएस ने भी यही घोषणा की है।
मीर वैदी हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता फोन लाइन पर। मीर, कैसी तस्वीर है जो हम देख पा रहे हैं, हर तरफ भगवा ही भगवा, यानी योगी का रंग छा गया।
बिल्कुल आपने सही फरमाया, सही टाइम पर यूपी चीफ मिनिस्टर योगी ने एंट्री मारी है, जबकि सिर्फ एक दिन बचा हुआ है कैंपेनिंग के लिए। उस वक्त योगी का आना BJP के लिए बहुत बड़ी बात है, जीएचएमसी इलेक्शन के लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप देखिए सरों का समंदर दिख रहा है, लाखों के लोग वहां मौजूद हैं। अगर आप गौर से देखें तो इसमें खवातीन भी ज्यादा आपको देखेंगे, लेडीज भी आपको ज्यादा दिखेंगी। पुलिस का कड़ा बंदोबस्त किया गया है, डिप्लोमेट ऑफ फोर्सेज भी किया गया है। अब इस वक्त जहां से योगी रैली निकाले हैं वो कांग्रेस का गढ़ है। रेवंत कुमार जो एमपी है वहां के, रेवंत रेड्डी जो एमपी है वहां के, वो अपना एक दबदबा, अपना एक मुकाम रखते हैं उस एरिया में वहां पर। तो इससे इनकी रैली से काफी BJP को बहुत मदद मिलेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि जो रैली निकल रही है आप उसमें देखिए कि चारों तरफ सारे रास्ते रोक दिए गए हैं, सारे रास्ते इस वक्त योगी की रैली में बंदी सहमते।
जी जी मीर, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि यहाँ पर BJP के पास 4 सीटें हैं और जिस तरह से इन चुनाव में पूरी ताकत वो झोंक रहे हैं और राष्ट्रीय चेहरे अपने उतार रहे हैं, क्या आधार है इसके पीछे? क्या लगता है BJP को इतना बड़ा टारगेट कैसे वो अचीव कर पाएंगे?
देखिए, ये BJP के लिए प्री फाइनल इलेक्शन है, जो इतने बड़े लोग यहाँ पर उतर रहे हैं। Former chief minister of Maharashtra यहाँ पर आए हुए हैं, स्मृति ईरानी यहाँ पर आ गई हैं, अब amit shah कल आ रहे हैं। तो ये साफ बात है, ये जो इलेक्शन है ये प्री फाइनल है। Hyderabad का जो इलेक्शन है वो प्री फाइनल समझकर BJP चल रही है, क्योंकि BJP के 4 एमपी तेलंगाना में है और 2 एमएलए हैं। हाल ही में दुबई एमएलए जो जीते हैं उसको लेकर
अच्छा मीर, जरा ये समझाइए, ये चुनौती किसके किसके बीच है, टीआरएस और BJP या BJP बनाम ओवैसी? क्योंकि देखिए भले ही 52 सीटों पर ओवैसी की पार्टी खड़ी हो, लेकिन 5 को छोड़ के बाद बाकी सारे तो मुस्लिम कैंडिडेट हैं उनके पास।
बिल्कुल आप सही फरमाया, जहां पर मुस्लिम बेल्ट है वो उनका खिला मजबूत है। जहां पर 40 से 45 सीट वो लगातार लाते हैं, वो अपना एक बेल्ट है, वो बराबर है।
हम्म
लेकिन ये जबकि जो उन्होंने 16 सीट बढ़ के लड़ रहे हैं, ये लड़ रहे हैं 66 सीट्स।
हम्म हम्म
मगर अब जो BJP को जो नुकसान होगा वो सीधा सीधा टीआरएस को होगा।
हम्म
टीआरएस और aimim अलायंस है।
हम्म
तो मगर इस इलेक्शन में उन्होंने जैसा ही देखा कि
यानी इस बार मुकाबला बहुत दिलचस्प है। मीर बने रहे आप हमारे साथ। देखिए तस्वीरें जी हिंदुस्तान पर, योगी पहुंच चुके हैं हैदराबाद, गढ़ है ये ओवैसी का, और वहां पर योगी की ये हुंकार है। हर तरफ बस भगवा ही भगवा नजर आ रहा है और इस भगवा रंग में एक बात साफ है, जिस तरह से ओवैसी को कहा गया है कि ओवैसी के किले में हम BJP अपनी मजबूती से कमल खिलाएगी, उस पर यह बड़ी चुनौती की तस्वीर है। श्वेता हमारे साथ न्यूज़ रूम से जुड़ी है। श्वेता, देखिए ये तस्वीर बहुत खास है, और क्या BJP की तैयारी माने कि 2023 की है?
जी हां, 2023 की तैयारी की बात तो बाद में करेंगे अक्षय, लेकिन आपको पहले ये तस्वीर दिखाते हैं दर्शकों को। देखिए भगवा झंडा जो दिख रहा है उससे समझ लीजिए निकाय चुनाव को कितना सीरियसली BJP ले रही है। ये पहली दफा नहीं है, हरियाणा में 2018 में BJP ने निकाय चुनाव को पूरी दमखम के साथ लड़ा था। वजह यह थी कि राजस्थान छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से हार मिली थी BJP को, कार्यकर्ता कहीं ना कहीं मायूस हुए थे। 2019 में लोकसभा का चुनाव लड़ना था, इसलिए 2018 में एक्सपेरिमेंट हो चुका है हरियाणा में। और आपको बता दें कि कई सीटें, 5 सीटों पर कब्जा भी किया हरियाणा में। जब ताकत झोंकी गई थी तो करनाल की सीट, ऐसी कई सीट थी, 5 निकाय चुनाव की सीट थी जिस पर BJP का कब्जा था। एक बार फिर कार्यकर्ताओं में जोश भर गया। अब रणनीति समझिए, पश्चिम बंगाल में निकाय चुनाव होना है, ममता बनर्जी को भी चिंता यही सता रही है कि आखिरकार BJP इतना इंटरेस्ट क्यों ले रही है, अपने दिग्गज नेताओं को, फायर ब्रांड नेताओं को क्यों उतार रही है ग्राउंड पर। तो यहां एक तीर से कई शिकार करना चाह रही है BJP. पश्चिम बंगाल में निकाय चुनाव उसको साध लेगी और यहां aimim को भी जवाब देना होगा। सीमांचल की 5 सीट लेकर asaduddin owaisi जिस तरीके का घमंड दिखा रहे थे, उनको खुली चुनौती BJP की, इसलिए भूपेंद्र यादव को जिम्मेदारी सौंपी गई। अक्षय, आप समझिए, भूपेंद्र यादव कौन, जिनको बिहार की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, प्रभारी बनाया गया था, और जिस तरह से एनडीए ने वहां जीत हासिल की उससे भूपेंद्र यादव को दूसरी बार जिम्मेदारी सौंपी गई है निकाय चुनाव की। हैदराबाद के निकाय चुनाव की जिम्मेदारी भूपेंद्र यादव के ऊपर है। और yogi adityanath ये तो जाने जाते हैं, फायर ब्रांड नेता ही नहीं अक्षय, yogi adityanath जहां भी जाते हैं सीधी भाषा में बात करते हैं और भगवा रंग देखने को मिलता है।
बिल्कुल श्वेता, अक्षय भी अपडेट हासिल कर रहे हैं, अक्षय भी अपडेट हासिल कर रहे हैं स्टूडियो में रोहित।
तो BJP की रणनीति जी।
लेकिन मैं अपडेट ये भी दे दूं साथ साथ अपने दर्शकों को कि देखिए जिस तस्वीर को मैं आपको दिखा रहा हूं, इन तस्वीरों के खास मायने हैं। खास मायने इसलिए हैं क्योंकि यहां के अगर सियासी समीकरण को अगर आपको समझना है तो यह समझना होगा कि हैदराबाद ये एक ऐसे जगह पर BJP पहुंच रही है जहां पर BJP का अस्तित्व इतना बड़ा नहीं रहा था और उस जनाधार को हासिल करने के लिए सीधी तौर पर बड़े चेहरों को उतारा गया। वो बड़े चेहरे चाहे जेपी नड्डा हो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, या फिर amit shah हो, या फिर आप ये देखिए अरुण यादव को भी वहां भेजा जाता है जिन्होंने बिहार में जीत हासिल कराई थी। सिर्फ इतना ही समीकरण नहीं, समीकरण यह भी बदलता है कि owaisi 44 सीट लेकर आ रहे थे और यही कहा भी जा रहा था, संबित पात्रा भी यही मुखर हो रहे थे, एक परिवार या फिर एक पार्टी की बात होती है, यहां पर बदलाव की बात हम कर रहे हैं और बदलाव के उस समीकरण को देखते हुए यह समझना बेहद अहम हो जाता है कि owaisi जिस तरह से लगातार अब BJP की खेमाबंदी से परेशान है, शायद उनके बयानों से भी वो झलकता है और जिस तरह से वो कहते हैं कि एक चाय वाले से हम नहीं डरते, वो सीधी प्रतिक्रिया है कि ये खौफ है और BJP जिस तरह से किलेबंदी कर रही है ये उसकी झलक है। चाहे पुराने इतिहास के पन्नों को पलटिए, हरियाणा हो, पश्चिम बंगाल हो, पश्चिम बंगाल में भी हमने वही देखा, निकाय चुनाव में बहुत दबदबा करके BJP आगे बढ़ती है और उसके बाद वो कन्वर्जन लोकसभा चुनाव के नतीजों में होता है।
और रोहित, अभी निकाय चुनाव पश्चिम बंगाल में होने हैं, ममता बनर्जी के होश उड़े हुए हैं रोहित, वो ये सोच नहीं पा रही है कि आखिरकार क्यों दिग्गज नेताओं को उतारा जा रहा है। लेकिन BJP शुरू से अपनी स्ट्रैटेजी बनाकर चलती है। 2018 का हरियाणा का एक्सपेरिमेंट काम कर गया है।
तो लगातार हम आपको तस्वीरें भी दिखा रहे हैं हैदराबाद से सीएम योगी की ललकार, ओवैसी वर्सेस सीएम योगी। और ये तस्वीरें देखिए किस तरह से भगवा रंग छाया हुआ है और BJP अपनी तरफ से पूरी ताकत झोंक रही है स्थानीय चुनावों के लिए। और ये ओवैसी का गढ़ है जहां पर सेंध मारने के लिए BJP पूरी तरह से तैयार है, अपने राष्ट्रीय चेहरे वहां पर उतार रही है। कल नड्डा पहुंचे, आज सीएम योगी पहुंचे, BJP के फायर ब्रांड नेता, और कल amit shah भी वहां पर पहुंचने वाले हैं।
तो सुनिए, देखिए किस तरह से BJP के जो कार्यकर्ता हैं उनमें उत्साह है, जोश है, और जोश और उत्साह के साथ लगातार योगी भी वहां पे पहुंच रहे हैं, विक्ट्री साइन दिखा रहे हैं। और विक्ट्री साइन इसलिए क्योंकि अब जो नतीजों के कन्वर्जन की बारी होगी उस समय BJP ये चाहती है कि ये जोश और उत्साह दरअसल उन वोटों में तब्दील हो जाए जिसके लिए इतनी मेहनत की जा रही है। 1 तारीख को चुनाव, 4 तारीख को नतीजे, और उन नतीजों से पता चलेगा कि दरअसल BJP अब किस तरह से अपना दबदबा वहां पर हासिल कर रही है। खास ये भी है कि 51 सीटों पर अब ओवैसी की पार्टी यहां पर चुनौती दे रही है, 5 सीटों को छोड़ दे।
और जहां जहां पर भी BJP मैदान में उतरती है वहां पर मुख्यमंत्री yogi adityanath जरूर पहुंचते हैं, क्योंकि एक विश्वसनीय चेहरा, फायर ब्रांड नेता और बेहद दबंग नेता भी है BJP के। और यहां पर भी देखिए योगी का जलवा आप देख सकते हैं, विक्ट्री साइन दिखाते हुए ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और कितनी बड़ी संख्या में वहां पर कार्यकर्ता जुटे हुए हैं। ये रोड शो की तस्वीरें हैं जो जी हिंदुस्तान पर आप देख पा रहे हैं इस वक्त। एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं हैदराबाद से। ये लाइव तस्वीरें, सीधी तस्वीरें जी हिंदुस्तान पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। किस तरह से देखिए मुख्यमंत्री yogi adityanath अपनी पूरी ताकत वहां पर दिखा रहे हैं और लोगों का समर्थन देखिए किस तरह से मिल रहा है। भगवा ही भगवा हैदराबाद में आज छाया हुआ है। रोहित,
बिल्कुल भगवा ही भगवा छाया हुआ है हैदराबाद में। और देखिए ये चेहरा ऐसा है जिसको लगता है BJP हमेशा ये मान के चलती है कि उनके स्टार प्रचारकों में एक yogi adityanath है, और वो जहां जाते हैं वो कन्वर्जन हम देखते हैं, कन्वर्जन रेशियो अगर आप देखें तो वो फैक्टर काम आता है, और इसलिए बहुत बड़ी चुनौती है। और ये चुनौती अगर नहीं होती तो शायद बयानों में जो तब्दीली हो रही है, ओवैसी के भाई ने जिस तरह से चाय वाले और योगी की बात की, वो दिखा रहा है कि BJP का बढ़ता कद और BJP जिस तरह से वहां पे अपना विस्तार करने की कोशिश कर रही है, जो नीति तैयार कर रही है, वो नीति कहीं ना कहीं अगर वोटरों में तब्दील हो गई तो सेंधमारी पूरी तरीके से होगी। श्वेता, और क्या अपडेट है आपके पास?
जी हाँ रोहित, जो जिस गर्मजोशी और कार्यकर्ताओं के जोश की आप बात कर रहे हैं, जो ये तस्वीरें दिखा रही हैं कि किस तरीके से एक तरफ yogi adityanath जो है वो विक्ट्री साइन दिखा रहे हैं और ये साइन ओवैसी के लिए कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। आपने बात की कि ओवैसी ने BJP के ऊपर कटाक्ष किया और कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि हमें फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है।
aimim को फर्क पड़ता है। वजह यही है क्योंकि देखिए इस बयान के बाद तुरंत एक बयान आता है कि ओवैसी ब्रदर्स और टीआरएस ये दोनों मिले हुए हैं। टीआरएस 99 सीट पर रही, 44 सीट aimim के पास है और 4 सीट मात्र BJP के पास है। अब इस बार पूरा दमखम इसलिए उतारा जा रहा है कि ओवैसी को उन्हीं के गढ़ में टक्कर देंगे। बिहार चुनाव का बदला हैदराबाद में लेंगे। रोहित,
बिहार चुनाव का बदला हैदराबाद में लेंगे। वैसे लगातार ओवैसी भी ये कोशिश कर रहे हैं कि अपनी पार्टी को किस तरह से आगे बढ़ाया जाए और बंगाल में भी उन्होंने हुंकार भरनी शुरू कर दी थी, लेकिन BJP की रणनीति बहुत साफ है। BJP ने साफ तौर पर यह सोच लिया है कि हम जो है अपने हर राज्यों में अपने दबदबे को कायम करेंगे। जिन राज्यों पर दरअसल ये कहा जाता था कि BJP दक्षिण के राज्यों तक नहीं पहुंच पाई, वो दरअसल जो एक स्लोगन BJP के साथ एड ऑन था उसे BJP अब हटाती हुई दिख रही है और इसकी बानगी पेश करती हुई ये तस्वीरें हैं। आज yogi adityanath पहुंचे हैं और वहां पर जो भीड़ दिख रही है, जो कार्यकर्ताओं में जोश, उत्साह, उल्लास दिख रहा है। हमने तेजस्वी सूर्या को भी पहुंचते देखा था, हमने यहां पर अब amit shah को भी देखना है कि amit shah भी यहां पे पहुंचेंगे, जेपी नड्डा भी यहां पहुंच चुके हैं। खास ये भी है कि BJP के बारे में यही कहा जाता है, BJP जिस संस्थागत तरीके से जमीन से जुड़कर काम करती है उसकी प्रतिक्रिया यह होती है कि वो रिजल्ट को कन्वर्ट कर रही है और यही आज की तारीख में कांग्रेस के लिए भी चुनौती है, कांग्रेस के लिए भी चुनौती है। इसलिए चुनौती है क्योंकि यही बार बार कांग्रेस में भी फूट का आधार बना, जिसमें यह कहा गया कि BJP दरअसल ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है और कांग्रेस जमीनी स्तर को नहीं छू रही है। और ये जो फर्क है, ये फर्क दरअसल नतीजों में कन्वर्ट होता है। ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है, हेलीकॉप्टर से योगी पहुंचते हुए और उसके बाद जब सड़कों पर पहुंचते हैं योगी।
तो ये दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, मिशन वैक्सीन पर पीएम मोदी पुणे की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं और दूसरी तस्वीर हैदराबाद में ओवैसी के गढ़ में योगी।
अच्छा,
तो ये दोनों तस्वीरें आज की बहुत महत्वपूर्ण तस्वीरें हैं, दोनों ही बहुत अहम खबरें जिनके बारे में हम आपको लगातार अपडेट्स पहुंचा रहे हैं। और जिस तरह से हम मुख्यमंत्री yogi adityanath के रोड शो के बारे में आपको बता रहे थे, तो इसको इस तरह से भी देखा जा रहा है रोहित कि भाजपा दक्षिण में अपने प्रवेश का गेटवे इसको मानकर चल रही है।
मैं यही कहा था कि कहा जा रहा था कि BJP दरअसल हिंदी बाहुल क्षेत्रों में ही अपना प्रभुत्व दिखा पा रही है, इसलिए BJP इस आकलन को खत्म करने के लिए और इसको कह लीजिए कि न्यू कैलकुलेशन के साथ अपने आप को आगे लेके जाना चाह रही है। ये दो तस्वीरें जो आपकी टीवी स्क्रीन पर है, जो जी हिंदुस्तान अभी दिखा रहे हैं, बेहद खास है। एक तरफ हैदराबाद में योगी की हुंकार है और दूसरी तरफ देखिए कोरोना महामारी से जूझते हुए दुनिया के सामने एक खास खास भरोसे की तस्वीर है, जिसमें आज सुबह से पीएम लगातार पहल कर रहे हैं, हैदराबाद, अहमदाबाद और अब पुणे पहुंच रहे हैं। तो ये दिखा रहा है कि वैक्सीन को लेकर भी जिस तरह से भारतीय साइंटिस्ट, भारतीय वैज्ञानिक जुटे हुए हैं, वो अपडेट भी हासिल कर रहे हैं पीएम मोदी।
बिल्कुल, तो लगातार हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से पीएम मोदी अलग अलग जगहों पे जा रहे हैं, दौरा कर रहे हैं और वैक्सीन के स्टेटस पर अपडेट ले रहे हैं। वैज्ञानिकों से आज उन्होंने बातचीत करी और पूरा देश इंतजार कर रहा है कि कब पीएम मोदी बताएंगे कि वैक्सीन कब तक तैयार होगी। बहरहाल ये तस्वीरें बहुत अहम है जो है।
सफर में हो या घर पर, अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर। ऐप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान ऐप 5 भाषाओं में चुने अपनी पसंद की भाषा। जी हिंदुस्तान की लाइव टीवी पे कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिए 24 घंटे अपनी नजर।